आज Smackdown के अंदर Sami Zayn and Cody Rhodes का रिटर्न भी होता है Smackdown पर। jey uso भी फाइनली Sami zayn के ऊपर अटैक करने के बाद कुछ बातें कहते हैं एंड शो के ऊपर हमें जो है डबल विनर्स भी दिखा देते हैं Fatel 5 way Match के। Charlotte Flair and Rhea Ripley का होता है फेस टू फेस एंड होता है Hall of Fame का फर्स्ट इंडक्टिव रिवील। बहुत सारी चीज़ें होती है Smackdown पर। सबसे पहले हमें Fatel 5 way Match दिखा देता है ड्रू मैकिंटायर, शेमस एंड जो सारे मेंबर्स होते हैं जेवियर वुड्स वगैरह। काफ़ी अच्छा मैच होता है, काफ़ी एंटरटेनिंग है Fatal 5 way opening match होता है। एंड इस मैच के अंदर हमें आखिर में गाइस एक जो अन एक किसी ने ये चीज़ सोची नहीं होगी, ऐसे मुझे थिंग दिखा देती क्योंकि गाइस ट्रिपल थ्रेट मैच करवाना है तो दो विनर क्यों निकाल सकते हैं हम, दो विनर निकाल सकते हैं हम एंड दो विनर्स निकलते हैं। जी हाँ गाइस, एल ए नाइट को पिन कर कर ड्रू मैकिंटायर एंड शेमस दोनों ही विनर बन जाते हैं। रेफरी अलग अलग रेफरी दोनों के हाथों पर करते हैं, फिर इनके बीच बहस वगैरह होती है, लेकिन भाई ट्रिपल थ्रेट के चांस लगते हैं। लेकिन जो भी है दो विनर्स हमें मिल चुके हैं, अगले हफ्ते कुछ थिंग होगी। फिर Hall of Fame का हमें फर्स्ट इंडक्ट रिवील होता है दिखाई देता है, जो कि होते हैं गाइस अपने Rey Mysterio. जी हाँ गाइस, एक अनथिंकेबल ये चीज़ होती है आज Smackdown पर। And guys out of nowhere ये थिंग होती है। मैंने आपको कहा था कि बहुत जल्दी ये चीज़ रिवील होगी, लेकिन Rey Mysterio ये किसी ने सोचा नहीं था। इसके बाद Rey Mysterio रिंग में एंटर करते हैं एंड वो जो है बात कर रहे होते, लेकिन तभी जजमेंट डे उनको इंटरप्ट करता है एंड जजमेंट डे को इंटरप्ट करता है लगा दो दल फैंटाज्मा की पूरी टीम। एंड फिलहाल जो इसके बाद हम इनके बीच कॉन्फ्रंटेशन दिखा देती, बातचीत होती, क्योंकि अभी इनका नेक्स्ट मैच भी होना होता है, तो इसलिए फिलहाल जो है ये हमें कॉन्फ्रंटेशन दिखा देती। इसके बाद इन दोनों का हमें जो है मैच भी दिखा देता है टैग टीम का। एंड इस मैच के अंदर आखिर में हमें जो है लगा दो दल फैंटाज्मा हारती है एंड जजमेंट डे इसके अंदर विक्ट्री अर्न करता हुआ दिखा देता है। लेकिन इसके बाद जो है Rey Mysterio के सामने जो हमें आते दिखा देते हैं अपने डोमिनिक, लेकिन यहाँ पर से जो है Rey Mysterio फाइट नहीं करना चाहते हैं, लेकिन ये फ़िलहाल हमें जो थिंग दिखा देती है। लेकिन जो अपने डोमिनिक है वो तो जो फाइट करना चाहते हैं Rey Mysterio से, तो अब let's see हमें क्या थिंग दिखा देती है। लेकिन यस, Rey Mysterio हो चुके हैं Hall of Fame के फर्स्ट इंडक्टी। इसके बाद हमें दिखा देता है Viking Raiders versus Braun Strowman and Ricochet के बीच मैच। एंड इस मैच के अंदर हमें जो है वाइकिंग रेडर्स के जो है जीत होते हुए दिखाई देती है। फिर हमें दिखा देता है Charlotte Flair and Shotzi का मैच। एंड शार्लेट फ्लेयर ने बैक से एडम पियर्स ने मांगा था। मैच के अंदर बीच में आते हुए दिखा देती है हमें रिया रिप्ली। एंड इस मैच के अंदर वो रिंग साइड पर बैठकर मैच को देखती है। शार्लेट फ्लेयर मैच के अंदर अपना मुंह लगाती है एंड आखिर में वो जो हमें जीतते हुए दिखा देती है। इसके बाद हमें जो है रिया रिप्ली इस मैच को जो है देखकर अंदर आते हुए दिखा देती है। एंड फेस टू फेस इनका होता है। एंड जो है रिया रिप्ली कहती है कि वो जो है रेसलमेनिया में चैंपियन बने, लेकिन शार्लेट फ्लेयर यही कहती कि जो है वो जीतने वाले हैं, एंड जैसे उन्होंने पहले हराया था वो फिर एक बार हराएगी रिया रिप्ली को रेसलमेनिया में। लेकिन इसके बाद फाइनली होता है मेन इवेंट, ऊसोज आते हैं एंड फाइनली ऊसोज लंबे टाइम के बाद दोनों एक साथ आते हैं। गाइस Sami zayn के बहुत तगड़े चांस होते हैं, Sami zayn के चांस होते हैं एंड ये भी चांस होते हैं कि क्यों jey uso ने किया। jey uso कहते हैं मैंने सही चीज़ करी है, अगर कोई तुम्हारे ब्लड लाइन के अंदर आता है, कोई तुम्हारे फैमिली में आता है तो तुम क्या करोगे एंड किसको चूज़ करोगे। तो मैंने मेरे भाई को चूज़ किया एंड Sami zayn को बहुत सारे मौके मिले उसको प्रूव करने की चीज़ें मिली, लेकिन उसने जो है वो थिंग को जो है गलत किया एंड उसने जो है ब्लड लाइन का साथ नहीं दिया एंड इसीलिए जो है ट्राइबल चीफ ने भी उसे जो है ब्लड लाइन से निकाला। एंड जो है फिर बात करते हैं कि jimmy uso Cody Rhodes की प्रॉब्लम है एंड Cody Rhodes फिर वहाँ पर आते हैं। Cody Rhodes कहते हैं कि जो है यहाँ पर से मैं जो हूँ तो इसके अंदर जो है चीज़ें के अंदर पढ़ना नहीं चाहता, लेकिन गाइस हमें ये थिंग दिखा देती कि जो है Cody Rhodes के बारे में बात करते हैं। वो कहते हैं कि अगर तुम अंदर आते हो तो तुम जो है मैच के अंदर कम्पीट नहीं कर सकते। Cody Rhodes रिंग के अंदर आने की कोशिश करते हैं लेकिन पीछे से Sami zayn jey uso पर अटैक करते हैं। अटैक करने के बाद जो इनके बीच ब्रॉल वगैरह होती है, Cody Rhodes भी अटैक करते हैं, सभी मिलकर अटैक करते हैं, एक ब्रॉल वगैरह होती है। आखिर में जो है ब्लड लाइन जो है रिंग से भाग जाती है एंड जो है Sami Zayn and Cody Rhodes ring में स्टैंड ऑल करते हैं। तो काफ़ी अच्छा एंड था। बाकी roman reigns होते तो और भी मज़ा आता है। फिलहाल ये कोई Smackdown होता है एंड आज की ये वाली वीडियो बस इतनी सी थी। वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हो एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर।